Pakistan के सियासी संकट का अब तक पटाक्षेप नहीं हो सका है। सुप्रीम कोर्ट ने संसद में अविश्वास प्रस्ताव खारिज करने और प्रधानमंत्री इमरान खान की सिफारिश पर सदन भंग करने के राष्ट्रपति के फैसले पर विपक्ष की याचिका पर सुनवाई कर रहा है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की अध्यक्षता वाली पीठ ने सोमवार को संसद भंग करने का फैसला निलंबित करने से इनकार कर दिया। इस बीच इमरान ने पूर्व चीफ जस्टिस गुलजार अहमद को कार्यवाहक पीएम नामित किया है। वहीं देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार मोईद यूसुफ ने भी सोमवार को इस्तीफा दे दिया। इसके पहले आपको बता दें कि इमरान के चीफ सेक्रेटरी आजम खान और एडवाइजर शहजाद अकबर पद छोड़ चुके हैं। इन तीनों के पास दोहरी नागरिकता है। आजम और मोईद यूसुफ के पास अमेरिका, जबकि शहजाद के पास ब्रिटेन के नागरिकता है। आपको बता दें कि मोईद ने जनवरी में Pakistan की पहली नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी पेश की थी। फरवरी 2022 में रिटायर हुए गुलजार अहमद पनामा पेपर मामले में पूर्व पीएम नवाज शरीफ को अयोग्य करार देने वाली पाँच जजों की बेंच में भी शामिल थे। पिछले साल उन्होंने सरकार को भीड़ द्वारा तोड़े गए मंदिर के पुनर्निर्माण का आदेश दिया था। वहीं पाकिस्तानी संविधान विशेषज्ञों का मानना है कि शीर्ष कोर्ट को फैसला देने में वक्त लग सकता है। राजनीतिक स्तर पर चुनाव को अंतिम विकल्प के रूप में देखा जा रहा है। ऐसे में आने वाले दिनों में अराजकता के हालात हो सकते हैं। वहीं विपक्ष को बहत्तर घंटे में नया पीएम चुनना होगा। संयुक्त विपक्ष इसके लिए तैयार है। विपक्ष सत्ता में आता है तो इमरान और उनके साथियों को राजनीतिक बदले की कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है। अली सरवर नकवी का कहना है कि इमरान ने चुनाव का रास्ता चुना है, लेकिन सेना सहित व्यवस्था के समर्थन के बिना उनके लिए काफी मुश्किलें आ सकती हैं।